जब जब BJP डरती है, गुंडागर्दी करती है। लगातार आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों में किस तरीके से देश के हालात हैं वो बेहतर से बदतर की ओर तब्दील होते जा रहे हैं। modi की गारंटी विकास के बदले गुंडागर्दी, मारपीट, अपराध, न जाने क्या-क्या बढ़ता हुआ अपनी चरम सीमा पर है। देश की जनता बखूबी देख रही है और उसे महसूस भी कर रही है। आज़ादी के 75 साल बाद भी हमारे देश में लोकतंत्र अपनी सांसें ले रहा है। सोचिए, लोकतंत्र खिड़की से इस तरीके से लटका हुआ है और सरकार उसको गिराने की लगातार प्रयास कर रही है। देश के प्रधानमंत्री विकास की गारंटी का डंका बजाने वाले अपनी हार से इस कदर बौखला गए हैं कि उन्हें अब डर सताने लगा है। मेयर के चुनाव में भी धांधली की जा रही है। सोचिए, 24 के इलेक्शन तो बहुत दूर की बात है, वो मेयर चुनाव जैसी छोटे चुनाव में भी अपनी गुंडागर्दी के जरिए वो कैसे कुर्सी पर स्थापित रहना चाहती है, कुर्सी पर कायम रहना चाहती है। क्या वो इस देश को नॉर्थ कोरिया बनाना चाहती है, डिक्टेटरशिप कायम करना चाहती है, तानाशाही को बढ़ावा देना चाहती है? सोचिए, संविधान के विरोध में काम करने वाली भारतीय जनता पार्टी को न कैमरे का डर रह गया है, न पत्रकारों का, न जनता का, और न ही विपक्ष का, और न ही तमाम उन एजेंसियों का जिसकी आड़ में इस देश के तमाम संस्थानों का निजीकरण किया जा रहा है, तमाम संस्थानों का मिसयूज करके देश के जनता के हक अधिकारों का हनन किया जा रहा है। आप लगातार खबरें देखेंगे कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी लगातार एक्सपोज पे एक्सपोज होती जा रही है, लेकिन अपनी हरकतों से ना वो सबक लेना चाहती है, ना ही उनमें कोई सुधार की गुंजाइश छोड़ी है। सोशल मीडिया पे आप सबसे बड़ी खबर मैं आपको बताऊंगी कि चंडीगढ़ मेयर चुनाव में किस तरीके से भाजपा की सरेआम गुंडागर्दी चल रही है। दिल्ली मेयर चुनाव में आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी के लोग किस तरीके से गुंडागर्दी करते हुए नजर आए थे, लेकिन अब चंडीगढ़ मेयर चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी की करतूतें अब सामने आ गई हैं, क्योंकि इनका चाल चरित्र और चेहरा हमेशा से दोहरे स्तर का रहा है, भाषणों में कुछ, धरातल पे कुछ। नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak. चंडीगढ़ मेयर चुनाव, इसकी चर्चा आपको देखने के लिए जरूर मिलेगी, लेकिन इसकी हकीकत टीवी अखबार हमेशा छुपाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो सत्ताधारियों के साथ मिलकर इस जनता को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या भाजपा इस देश को नॉर्थ कोरिया बनाना चाहती है? चंडीगढ़ मेयर चुनाव पे आप सांसद राघव चड्ढा ने कहा, राघव चड्ढा ने भारतीय जनता पार्टी के लोगों पर यह गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि डिक्टेटरशिप इस देश में कायम रखना चाहती है, संविधान के विरोध में काम करना शुरू कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ चुनाव चिन्हों का और प्रतीकात्मक पॉलिटिक्स करना जानती है। वो आप बहुजन समाज से आते हैं तो आपको कोई लॉलीपॉप पकड़ा दे। अगर आप धर्म को मानते हैं तो वो धर्म का लॉलीपॉप आपको पकड़ा देगी, लेकिन इस देश की जनता को वो विकास करके नहीं दिखाएगी। वही विकास जिसका डंका देश विदेश में भी बजता हुआ नजर आता है, ऐसा भारतीय जनता पार्टी के नेता, अभिनेता, प्रवक्ताओं का कहना है। हम नहीं कहते ना हम ये दावा करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी विकास कर रही है, क्योंकि विकास नहीं कर रही है, वो विकास का गला घोट रही है। यही है भारतीय जनता पार्टी का विकास मॉडल कि जिसमें आप चुनाव भी धोखाधड़ी, गुंडागर्दी और अपनी पावर के दम पर जीती है, ईमानदारी की कोई गुंजाइश मत छोड़िए, इस देश को नॉर्थ कोरिया बना दीजिए, ऐसे आम आदमी पार्टी नेता राघव चड्ढा ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है। देश की जनता को जरूर देखना चाहिए कि कैसे कैमरे पर पीठासीन अधिकारी BJP को चंडीगढ़ मेयर चुनाव जीतने के लिए हेराफेरी कर रहा है। अधिकारी वीडियो में कई वोटों पर पैन चलाते हुए नजर आए। लगातार लोग सोशल मीडिया पे भारतीय जनता पार्टी से सवाल कर रहे हैं, क्या यही है आपकी ईमानदारी? क्या यही है आपका जो एग्जिट पोल के जरिए दिखाया जाता है मीडिया के द्वारा कि अब की बार modi सरकार 400 के पार, लेकिन अब की बार modi सरकार हार से किस कदर बौखलाई हुई है, ये साफ दिखाई दे रहा है इन वीडियोस में कि वो किस तरीके से मेयर चुनाव के लिए भी गुंडागर्दी कर सकती है, धांधली कर सकती है। और आपको लगता है कि ईवीएम में गड़बड़ी नहीं करेगी भारतीय जनता पार्टी? जिसके पास पावर होता है तो वो क्यों पावर छोड़ना चाहेगा, वो क्यों गद्दी से उतरना चाहेगा, ये आपको समझने की जरूरत है। इस जनता को गुमराह किया जा रहा है लगातार, कभी धर्म की आड़ में, कभी जाति की आड़ में, कभी इस जनता को 80 करोड़ लोगों को राशन देकर उनके अधिकारों से उन्हीं को वंचित करने की कोशिश कर रही है BJP, क्योंकि ये राम राज्य है। आज साबित हो गया है कि बिना बेईमान के भाजपा एक मेयर तक की सीट नहीं जीत सकती। चंडीगढ़ मेयर चुनाव पहले अधिकारियों की बीमारी का बहाना बनाकर टाला गया, आज बेईमानी करके भाजपा को जिता दिया गया। चंडीगढ़ मेयर चुनाव के दौरान ये कह दिया गया था कि इलेक्शन कमीशन के जो अधिकारी हैं वो बीमार है, चुनाव को पोस्टपोन कर दिया जाता है। क्या एक ही अधिकारी थे वहां पर? क्या एक ही अधिकारी के जरिए वो चुनाव होना था? आप सोचिए कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी एक सीट को बचाने के लिए भी कितनी मेहनत करती है, कितने झूठे वादे करती है, कितनी गुंडागर्दी करती है। और अब तो ना उनको कैमरे का खौफ रह गया है, ना पत्रकारों का, ना टीवी का, ना अखबारों का। खुलेआम गुंडागर्दी चल रही है। और 24 के चुनाव में क्या कुछ हथकंडे नहीं अपनाएगी भारतीय जनता पार्टी। ये भाजपा का असली रूप है। BJP की चंडीगढ़ मेयर चुनाव में सरेआम जनमत की लूट। अधिकारियों को देखे, उसने कैमरे की ओर देखा, मतपत्र पर कुछ अतिरिक्त अंकित किया। शर्मनाक है इस देश के लिए, इस डेमोक्रेसी के लिए, क्योंकि modi सरकार तानाशाही पर उतर आई है।
चंडीगढ़ मेयर चुनाव में खेला हो गया। चंडीगढ़ में मेयर का चुनाव था, BJP ने मनोज सोनकर चंडीगढ़ के मेयर बन गए, मगर बहुत कुछ अप्रत्याशित हुआ। चंडीगढ़ में नगर निगम के पार्षदों की संख्या 35 है, इसमें 14 पार्षद BJP के हैं, 13 पार्षद आम आदमी पार्टी के और 7 congress के। आम आदमी पार्टी और congress ने यह चुनाव एक साथ लड़ा था। ऐसे में इंडिया गठबंधन की जीत पक्की मानी जा रही है, क्योंकि BJP के पास मात्र 14 पार्षद हैं और एक सांसद का वोट मिलाकर कुल 15 वोट थे, जबकि congress और आपके इंडिया गठबंधन के पास 20 पार्षद थे। मगर मामला उल्टा हो गया, आप और congress के 8 वोट कैंसिल हो गए, जबकि BJP को उसके 15 वोट मिल गए तो BJP का मेयर बन गया। ऐसे किया जाता है चुनावों में धांधली और ऐसे बनाई जाती है बहुमत वाली सरकार। ये बहुमत वाली सरकार नहीं है, ये धोखेबाज सरकार है, ये चीटिंगबाज सरकार है कि किस तरीके से इस देश की तमाम एजेंसियों को कंट्रोल कर लिया गया है, इस देश की जनता को गुमराह कर कर उनके ऊपर डिक्टेटरशिप थोपने का लगातार काम कर रही है। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में धांधली का ये वीडियो देखिए, वो किसी भी हद तक गुजरने को तैयार है। जहां चंडीगढ़ मेयर चुनाव में अधिकारियों ने मतपत्रों के साथ छेड़खानी की, 8 वोटों को अवैध घोषित कर दिया, भाजपा की विजय घोषित है। इससे यही पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी को 24 के चुनाव को लेके अब डर सताने लगा है। देश की जनता को जरूर देखना चाहिए ये कैमरे पर अधिकारी BJP को चंडीगढ़ मेयर चुनाव जिताने के लिए हेराफेरी कर रहे हैं। सोचिए, लगातार ईवीएम के खिलाफ देश भर में धरना प्रदर्शन हो रहा है, लेकिन देश की जनता बेचारी लाचार बेबस होकर सिर्फ तमाशा देख रही है, क्योंकि तमाम एजेंसियों का डर बिठा दिया जाता है, विपक्षी नेताओं को ईडी के द्वारा घंटों तक बिठाया जाता है। कोई इस तानाशाही सरकार के खिलाफ अगर कोई पत्रकार बोलने की कोशिश करता है तो उसको जेल की सलाखों का डर बिठाकर उसकी आवाज़ को कमज़ोर किया जाता है। ये है देश का डेवलप मॉडल जिसका सपना देख रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi. वो कहते हैं दो हज़ार सैंतालीस में हमें विकसित देश बनना है। असल में विकसित देश इस देश को नहीं बनाना चाहते, वो इस देश को डिक्टेटरशिप में बदलना चाहते हैं, वो नॉर्थ कोरिया बनाना चाहते हैं जहां पर सिर्फ उन्हीं की मनमानी चले और उन्हीं के द्वारा बनाए गए एमपी एमएलएज के हाथ में पावर और इस देश में जनता के हाथ में सिर्फ झुंझुना पकड़ाया गया है, लॉलीपॉप थमाया गया है, कटोरा थमा दिया गया है कि आप सिर्फ राशन पे जिंदा रहिए, भाषणों पर जिंदा रहिए, लेकिन सरकार से आप रोटी रोजगार स्वास्थ्य पे बात करेंगे तो वो इस तरीके से चुनाव जीत लेगी। उसको जनता के भी वोट की जरूरत नहीं है जब एजेंसियां उसके हाथ में, जब उसके हाथ में इलेक्शन कमीशन है, उसके हाथ में ईवीएम जैसी मशीन है, तो कोई जरूरत नहीं उसे जनता के डिसीजन की, जनता के वोट की, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी हार से इतना बौखला गई है, वो किसी भी हद तक गुजरने के लिए तैयार है। सोचिए, मेयर चुनाव, चंडीगढ़ मेयर चुनाव में धांधली कर रही है भारतीय जनता पार्टी सरेआम, इस पर तमाम एजेंसियां भी खामोश रहेंगी और चुनाव आयोग तो कार्रवाई बिल्कुल नहीं करेगा। कहीं ना कहीं उस पर भी भारतीय जनता पार्टी का कब्जा हो चुका है। सबसे पहले उन्होंने उन्होंने तमाम एजेंसियों को अपने कंट्रोल में लिया, जिनके द्वारा उन्होंने सरकार बनाई थी, जिनके द्वारा सरकारें गिराई जा सकती हैं। लेकिन सोचिए, भारतीय जनता पार्टी इस देश को बनाना क्या चाहती है? क्या इस देश को मनुस्मृति से चलाना चाहती है? संविधान को धीरे धीरे खत्म कर रही है, क्योंकि आप इस देश में आरक्षण पे बात नहीं कर सकते, रिजर्वेशन पे बात नहीं कर सकते, ईवीएम पर बात नहीं कर सकते, अपने हो रहे खिलाफत अपराधों पे बात नहीं कर सकते, डेमोक्रेसी पे बात नहीं कर सकते। लोकतंत्र को बचाने के लिए अगर तमाम संगठन सड़कों पर आएंगे तो धरना प्रदर्शन नहीं कर सकते। आखिर भारतीय जनता पार्टी का डेवलप भारत क्या है, जिसमें modi की गुणगान करने वाले, तारीफों के पुल बांधने वाले ही लोग रहे। किस तरीके से उन्होंने तमाम उन सांसदों को सदन से बाहर फिंकवा दिया जो सरकार की नाक में नकेल डालकर सवाल करते थे कि आखिर इस देश में डिक्टेटरशिप नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी, हमें जनता के अधिकारों पे बात करनी होगी, जनता के राइट्स पर बात करनी होगी, जनता के हालातों पर बात करनी होगी। लेकिन BJP जो है वो फ्लॉप हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी इस कदर एक्सपोज हो चुकी है और इतनी बौखला गई है कि अब उनको डर सताने लगा है कि 24 में क्या होने वाला है। सोचिए, congress और आम आदमी पार्टी के गठबंधन से ये सरकार बनने, मेयर का चुनाव जीतने के लिए सरकार बनने वाली थी और भारतीय जनता पार्टी ने खुलेआम कैमरे पे गुंडागर्दी करते हुए साफ तस्वीरें नजर आ रही हैं, लेकिन ना इस पर कोई बोलने के लिए तैयार है, क्योंकि तमाम लोगों को डर जो बिठा दिया है, आपको जेल भेला, भेजा जाएगा, आपके ऊपर कार्रवाई होगी, आपके यहाँ ईडी को भेजा जाएगा, सीबीआई जांच बिठा दी जाएगी, क्योंकि सरकार नहीं चाहती है कि सरकार को राजगद्दी से उतारकर नीचे भेजा जाए। यह है भारतीय जनता पार्टी का चाल, चरित्र और चेहरा। सिर्फ इनके भाषणों में गरीबी की बात होगी, लाचारी की बात होगी, बेबसी की बात होगी, लेकिन इनकी हरकतें जो हैं वो आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से इस देश की डेमोक्रेसी का मजाक बनाया जा रहा है, संविधान का मजाक बनाया जा रहा है, इस देश में आम जनता के हक अधिकारों का किस तरीके से धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। भारतीय जनता पार्टी के लोग अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो वो जरा बताइए कि आप मेयर के चुनाव में इतनी धांधली कर रहे हैं, तो सोचिए आप कैसे, किस मुंह से कहते हो कि अब की बार modi सरकार, वो भी 400 के पार। असल में ये सरकार बेईमान है, भ्रष्ट है, तानाशाह है और ये इस देश को डिक्टेटरशिप में तब्दील करना चाहती है, इस देश से डेमोक्रेसी को ख़त्म करना चाहती है, इस देश में मनुस्मृति थोपना चाहती है और इस देश की जो बागडोर है वो मनुवादियों के हाथ में देना चाहती है, लेकिन जनता ऐसा नहीं होने देगी। इसलिए आपको जागरूक रहना है और आपको सचेत रहना है कि आपके वोट का सरकारें, तानाशाही लोग किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं और आप ही के खिलाफ कानून लाकर आप ही के अधिकारों का ये हनन करते हैं, आप ही के अधिकारों को किस तरीके से धीरे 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 करके ख़त्म किया जा रहा है। और आप खुश रहिए, 80 करोड़ लोग, 80 करोड़ लोग राशन पे जिंदा रही है। मेयर चुनाव की धांधली नहीं, ये लोकतंत्र के खिलाफ साजिश, षड्यंत्र और गुंडागर्दी है। इस पर रोक लगनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी हार से बौखला गई है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता गुणगान कर रहे हैं कि अब की बार modi सरकार 400 के पार। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। जब मेयर जैसे चुनाव को जीतने के लिए इतने लोग गिर सकते हैं तो सोचिए 24 के चुनाव को लेके भारतीय जनता पार्टी क्या कुछ हथकंडे नहीं अपनाना चाहेगी। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।